नमो नमः। मंत्रमय जीवन हो। लेख नौवा। नैमित्तिक देवपूजाएँ। लेखक श्रीपाद अभ्यंकर, मुंबई। इससे पहले वाला लेख दैनंदिन देव पूजा के बारे में था, जो नित्य कर्म के तहत की जाती है। इस लेख में नैमित्तिक पूजाओं के बारे में विवेचन करेंगे। नैमित्तिक पूजाएँ विशिष्ट तिथियों को की जाती है या श्री सत्यनारायण पूजन या श्रीमद् भागवत सप्ताह जैसे विशिष्ट संकल्पों के कारण की जाती है। सप्ताह के विशिष्ट दिन को विशिष्ट देवता की भी अर्चना की जाती है। जैसे सोमवार को शिव जी की, मंगलवार को श्री गणेश जी की, गुरुवार को गुरुदेव दत्त जी की या शिरडी के श्री साई बाबा की, शुक्रवार को देवी जी की, शनिवार को हनुमान जी की और शनिदेव की। विशिष्ट तिथियाँ किसी भी वर्ष में कैलेंडर के कौन सी तारीख को होगी, ये जानकारी पंचांगों से मिलती है। श्री सत्यनारायण पूजन या श्रीमद् भागवत सप्ताह जैसे विशिष्ट संकल्पों के लिए भी कौन सा दिन शुभ है, ये जानकारी पंचांगों से मिलती है या उपाध्याय से पूछकर तय करना अच्छा रहेगा। लोग चातुर्मास व्रत जैसे व्रतों का भी पालन करते हैं। ये आषाढ़ शुद्ध एकादशी से कार्तिक शुद्ध एकादशी तक चार महीनों का रख, रखा जाता है। इसी दौरान स्त्रियाँ सोलह सोमवार का सोमवारों का व्रत भी रखती हैं। माना जाता है कि व्रतों के उद्यापन से ही व्रत संपन्न होता है। उद्यापन भी नैमित्तिक पूजा कह सकते हैं। किसी भी वर्ष में कौन सी तिथि का क्या महत्व माना गया है, ऐसी अट्ठावन स्थितियों का संकलन मैंने नीचे सांवत्सरिका दिन विशेषा में किया है। आशा है कि ये जरूर उपयोगी रहेगा। देख लें। सांवत्सरिका दिन विशेषा चैत्रे शुद्ध पक्षे प्रतिपदायां नूतन वर्षारंभः। शुद्ध पक्षे श्री रामनवमी पौर्णिमायां श्री हनुमत जयंती। वैशाखे शुद्ध पक्षे अक्षय तृतीया। शुद्ध पक्षे पंचम्यां श्री शंकराचार्य जयंती। शुद्धपक्षे सप्तम्यां गंगोत्पत्तिः। शुद्धपक्षे चतुर्दश्यां श्री नृसिंह जयंती। वैशाखे शुद्ध पौ वैशाखे पौर्णिमायां बुद्धपौर्णिमा। ज्येष्ठे वटपौर्णिमा। आषाढे शुद्धप्रतिपदायां संस्कृतदिनः। शुद्धपक्षे शयनी एकादशी चातुर्मासारम्भः। गुरुपौर्णिमा व्यासपूजनं। श्रावणे नागपंचमी पंचम्यां पौर्णिमायां समुद्रपूजनं रक्षाबन्धनं। कृष्णजन्माष्टमी कृष्णपक्षे नवम्यां गोपालकाला। भाद्रपदे शुद्धपक्षे तृतीयायां हरितालिकाव्रतं। तदनन्तरं गणेशचतुर्थी। तदनन्तरं ऋषिपञ्चमी। शुद्धपक्षे षष्ठ्यां श्रीबलरामजयन्ती। शुद्धपक्षे अदुःखनवमी। शुद्धपक्षे अनन्तचतुर्दशी। कृष्णपक्षे प्रतिपदायां पितृपक्षारम्भः। कृष्णपक्षे अविधवा नवमी। अमावस्यां सर्वपितृ अमावस्या। अश्विने शुक्लपक्षे प्रतिपदायां घटस्थापना नवरात्र्युत्सवारम्भः। शुक्लपक्षे ललिता पंचमी। षष्ठ्यां सरस्वतीपूजनं। नवम्याम् आयुधपूजनं। दशम्यां विजयादशमी। कोजागरी पौर्णिमा। कृष्णपक्षे गोवत्सद्वादशी दीपोत्सवारम्भः। कृष्णपक्षे धनत्रयोदशी। नरकचतुर्दशी। अमावास्यां लक्ष्मीपूजनं। कार्तिके शुक्लपक्षे बलिप्रतिपदा। तदनन्तरं यमद्वितीया। पाण्डवपञ्चमी। गोपाष्टमी। प्रबोधिनी एकादशी चातुर्माससमाप्तिः। द्वादश्यां तुलसी विवाहः। वैकुण्ठचतुर्दशी। त्रिपुरारी पौर्णिमा। कृष्णपक्षे सप्तम्यां कालभैरव जयंती। मार्गशीर्षे शुक्लपक्षे प्रतिपदायां देवदीपावली। षष्ठ्यां चंपाषष्ठी। मोक्षदा एकादशी गीता जयंती। पौर्णिमायां श्री दत्तात्रेय जयंती। कृष्णपक्षे षष्ठ्यां धनुर्मासारम्भः। पौषे मकरसंक्रमणं।
पंचदश जानेवारी क्रिस्त दिनांके प्रायः कृष्णपक्षे। माघे शुक्लपक्षे वसंत पंचमी शुक्लपक्षे च रथसप्तमी, भीमाष्टमी। कृष्णपक्षे सप्तम्यां श्री गजानन महाराज शेगाव प्रकट दिनः। श्री रामदास नवमी। त्रयोदश्यां चतुर्दश्यां वा महाशिवरात्रिः। फाल्गुने पौर्णिमायां होलिकापूजनम्। कृष्णपक्षे प्रतिपदायां धूलिवंदनम। क्रमांक चौपन और पचपन पर श्री गजानन महाराज शेगांव तथा संत श्री दाम रामदास इनकी विशिष्ट तिथियों का उल्लेख है। वैसे तो भारत भर में कई संत महंतों की मान्यता रखने वाले कई संप्रदाय हैं। समझ सकते हैं कि सिखों का भी संप्रदाय ही है, क्योंकि सिख धर्म में राम, कृष्ण इन हिंदू देवताओं की मान्यता तो है ही। नामदेव जैसे संतों की भी मान्यता है। क्रमांक इक्यावन पर बताया हुआ वसंत पंचमी का त्यौहार भारत भर में मनाया जाता है। दरअसल ये भी समझना उचित होगा कि बहुत सारी तिथियाँ खेती बाड़ी से जुड़ी हुई हैं, क्योंकि खेती ही भारतीय जनजीवन का और अवस्था, अर्थव्यवस्था का मूलाधार रही है। ऊपर संकलित की हुई बहुत सारी नैमित्तिक पूजाएँ वैयक्तिक या कौटिंग, कौटुंबिक स्तर पर नहीं, बल्कि सामाजिक स्तर पर मनाई जाती है। और ये पूजाएँ उपाध्याय द्वारा करवाई जाती है। पूजा के शुरुआत में उपाध्याय अक्सर संकल्प संकल्प मंत्र बोलते हैं। संकल्प मंत्र के तहत उपाध्याय जो विवरण बोलते हैं, वो ज़रूर गौरतलब है, अभ्यसनीय है। उदाहरण के तौर पर, भाद्रपद मास के शुक्ल चतुर्थी को गणेशोत्सव गणेशोत्सव आरंभ होता है। उस पूजा का संकल्प मंत्र होता है। संकल्प मंत्र में प्रथम तो समय निर्देश होता है। श्री भगवतः महापुरुषस्य विष्णोराज्ञया प्रवर्तमानस्य अद्य। अद्य मतलब आज। ब्रह्मणः द्वितीय पदार्थ है ब्रह्मा की, यानी सृष्टि के निर्माता की जीवनी, यानी अभी का कार्यकाल उनके सौ, एक सौ सालों की माने तो फ़िलहाल उनका इक्यावनवा साल चल रहा है। गीता में कहा है कि उनके एक अहोरात्र में दो हज़ार युग होते हैं। देखिए सहस्र युग पर्यंतम अहर्यत ब्रह्मणो विदु रात्रिम युग सहस्रांताम ते होरात्र विदो जना।
आठवें अध्याय में सत्रहवा श्लोक। तो दो हज़ार युगों का एक अहोरात्र और ऐसे तीन सौ पैंसठ अहोरात्रों का ब्रह्मा जी का एक वर्ष। बाद में आता है, श्री श्वेतवराह कल्पे। चौदह मनवंतरों का एक कल्प माना है। ऐसे तीस कल्पों में से श्री श्वेतवराह यह पहला कल्प ही चल रहा है। वैवस्वत मनवंतर। पुराणों में बताया है कि एक मनवंतर में इकहत्तर युग चतुष्क होते हैं। वैसे चौदह मनुओं के चौदह मनवंतर माने गए हैं। वैवस्वत ये चौदह में से सातवां है। वैवस्वत मनवंतर के इकहत्तर युग चतुष्क में से अभी अट्ठाईसवा युग चतुष्क चल रहा है। अष्टाविंशे युग चतुष्के। एक युग चतुष्क में कृत त्रेता द्वापार और कली ये चार युग होते हैं। पुराणों में बताया है कि कलयुग चार सौ बत्तीस हज़ार, चार लाख बत्तीस हज़ार वर्षों का होता है। द्वापार आठ लाख चौसठ हज़ार वर्षों का, यानी कलयुग से दुगुना। त्रेता एक हज़ार दो सौ छियानवे हज़ार वर्षों का, यानी कलयुग से तीन गुना। और कृत या सत्ययुग एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस हज़ार, सत्रह लाख अट्ठाईस हज़ार वर्षों का, यानी कलयुग से चार गुना होता है। यानी एक युग युग चतुष्क तिरालीस लाख बीस हज़ार वर्षों का, यानी कलयुग से दस गुना होता है। कलयुगे प्रथम चरणे, एक युग के चार चरण माने तो कलयुग का प्रथम चरण ही और हज़ार साल चलेगा। समझ सकते हैं कि संकल्प मंत्र का श्रीमद्भगवतः महापुरुषस्य विष्णोराज्ञया प्रवर्तमानस्य अद्य ब्रह्मणः द्वितीये परार्धे श्री श्वेतवराह कल्पे वैवस्वत मन्वंतरे अष्टाविंशे युग चतुष्के कलयुगे प्रथम चरणे। ये सारा समय निर्देश का उद्घोष हज़ारों वर्ष तक, वर्षों तक जारी रहेगा, जायज़ रहेगा। इसके बाद संकल्प मंत्र में स्थान निर्देश आता है। यदि पूजा भारतवर्ष में होनी हो तो जम्बू द्वीपे भरतवर्षे भरतखंडे। स्थान निर्देश में नदियों का महत्व होता है। कौन सी नदी के कौन से तीर पर यह बताया जाता है। जैसे कि वृंदावन शहर यमुना नदी के उत्तरी तीर पर है तो यमुनायाः उत्तरे तीरे वृंदावन ग्रामे स्थान निर्देश। इसके बाद फिर से कुछ नजदीकी समय निर्देश आता है, जैसे आज बुधवार।
पाँच मई दो हज़ार इक्कीस को शालिवाहन शक के प्लवनाम संवत्सर के चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है। फ़िलहाल सूर्य का उत्तरायण चल रहा है और वसंत ऋतु चल रहा है। समय के एककों को, एककों के बड़े से छोटे एकक के क्रम में संस्कृत में संकल्प मंत्र कहेंगे तो उन्नीस सौ तिरालीस तमे शालिवाहन शके प्लवनाम्नि संवत्सरे उत्तरायणे वसंत ऋतौ चैत्रमासे कृष्णपक्षे बुधवासरे पंचम्याम तिथौ। इस बरस के श्री गणेशोत्सव की, के चतुर्थी की पूजा गुरुवार 16 सितंबर को होगी। तो संकल्प मंत्र में कहेंगे, उन्नीस सौ तिरालीस तमे शालिवाहन शके प्लवनाम्नि संवत्सरे दक्षिणायने वर्षा ऋतौ भाद्रपद मासे शुक्ल पक्षे गुरुवासरे चतुर्थ्याम तिथौ। नैमित्तिक पूजा सुमुहूर्त पर हो, ऐसी भी मान्यता रखी जाती है। सुमुहूर्त की वेला उपाध्याय पंचांग देखकर बताते हैं। सुमुहूर्त वेला का विवरण अमुक दिवस नक्षत्रे, अमुक स्थिते चंद्रे, अमुक स्थिते श्री सूर्ये, अमुक स्थिते श्री देवगुरु, शेषेषु गृहेषु यथायथम राशिस्थानस्थितेषु सत्सु शुभ नाम योगे शुभ करणे। समझ ले कि पूजा के आयोजन में ये सारा विवरण तैयार हो तो संकल्प मंत्र सही ढंग से कहा जा सकता है। क्योंकि नैमित्तिक पूजा प्रायः उपाध्याय द्वारा कराई जाती है तो उपाध्याय ये सारा विवरण तैयार करके आएँगे ज़रूर। संकल्प मंत्र का अहम भाग तो इससे आगे ही होता है, जो यजमान ने बोलना है। तो उन्होंने बोलना क्या है? एवं गुण विशेषण विशिष्टायाम शुभ पुण्य तिथौ मम आत्मनः सकुटुंबानां सपरिवाराणां द्विपद चतुष्पद सहितानां वेद पुराणोक्त फल प्राप्त्यर्थम क्षेम स्थैर्य अभय आयुरारोग्य ऐश्वर्याभिवृद्ध्यर्थम समस्त मंगल प्राप्त्यर्थम समस्ताभ्युदयार्थम श्री गणेशोत्सव के लिए गणेश देवता प्रीत्यर्थम यथामिलित उपचार द्रव्य ही ध्यान आवाहनादि षोडशोपचार ही पूजनमहम करिष्ये। इधर आखिर में जो कहा है, पूजनमहम करिष्ये, मैं पूजन करने जा रहा हूँ, यही संकल्प है।
ऐसे मंत्रों के अभ्यास से समझ में आता है कि कालगणना जैसे विषय में ऋषि मुनियों ने, ऋषि मुनियों के विचार कितने बड़े पैमाने पे और कितने सूक्ष्म भी हैं। गौरतलब है कि पूरा संकल्प मंत्र ही कितना विचारपूर्वक, कितने विवरणों से युक्त, कितना सही रचा हुआ है। मंत्रमय जीवन के लिए ऐसे ज़बरदस्त मंत्रों का अभ्यास भी ज़रूरी है। शुभमस्तु।